दोस्त, आप swiggy कंपनी में डिलीवरी बॉय की जॉब करते हैं, आप चाहे नए राइडर हैं और चाहे पुराने राइडर हैं, ठीक है। दोस्त, ये एक गलती आप सभी लोगों से हो जाती है कभी ना कभी, ठीक है। थोड़ा सा लालच में आकर के आप कर देते हैं, तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को पूरा देखना, छोटा सा ही वीडियो होगा। दोस्त, अगर आपको swiggy कंपनी में इस तरीके का ऑर्डर आता है जो अभी आगे मैं वीडियो में बताऊंगा और दिखाऊंगा लाइव प्रूफ के साथ में, तो आपको इस तरीके के ऑर्डर को एक्सेप्ट बिल्कुल भी नहीं करना है लालच में आकर के, ठीक है। लालच की वजह से आप इसको एक्सेप्ट कर देते हो और उसके बाद में इसको कंप्लीट भी कर देते हो। दोस्त, अगर आपने ऐसा किया, सबसे पहले तो आपको रॉन्ग एक्शन की वार्निंग आ जाएगी, फिर आप जो भी उस ऑर्डर से आपने पैसा कमाया है वो आपका सारा पैसा कट जाएगा। तीसरा, अगर आप एक दो बार ये चीज़ें, ये गलती कर देते हो, रिपीट कर देते हो, फिर आपकी आईडी कंपनी बंद कर देगी। तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को थोड़ा सा टाइम निकाल करके पूरा देख लीजिए, ठीक है। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना व्हाट्सएप वगैरह पर, क्योंकि इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो है। तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, लाल कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन कॉल पे सेलेक्ट करके चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करना वीडियो को, कमेंट कर देना और शेयर जरूर से करना। प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो, ताकि जो है कि सभी लोगों को इस चीज़ के बारे में मालूम हो। देखिए दोस्त, बीच में मैं थोड़ा सा एक चीज़ बताना चाहूँ, आप swiggy कंपनी में काम करते हैं और आपको ऑर्डर बहुत ही ज़्यादा कम गिरते हैं, आप चाहे इंस्टामार्ट की आईडी चलाते हैं चाहे फूड की आईडी चलाते हैं, तो दोस्त आपको जीपीएस मेंबरशिप ज़रूर लेनी चाहिए, यूज़ करना चाहिए। उसमें जो है कि ऑर्डर ज़्यादा गिरते हैं, ठीक है। कुछ अर्निंग प्रूफ वगैरह इधर बगल में मैं शो कर दे रहा हूँ, आप देखो हमारे कस्टमर कितने बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस चालीस चालीस ऑर्डर कंप्लीट करते हैं हमारे कस्टमर। अर्निंग प्रूफ इधर बगल में आप जो है कि देख सकते हो। हम जो है कि एक दिन का डेमो भी देते हैं, ठीक है। अस्सी इक्यासी छब्बीस जीरो चार सौ पैंतीस ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, कॉलिंग नंबर है, जो है कि आप हमसे कॉन्टैक्ट करके जीपीएस ले सकते हैं। आपको ऑर्डर बहुत ज़्यादा गिरेंगे, बहुत अच्छे गिरेंगे, आपका कम टाइम में ज़्यादा टारगेट आपका कंप्लीट हो जाएगा। हमारे जीपीएस पर दो तरीके के फीचर हैं। अगर आप किसी दूसरे की आईडी यूज़ करते हैं तो आप गैलरी से फ़ोटो हमारे जीपीएस पर अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। चूँकि ओरिजिनल एप्लीकेशन पर तो लाइव कैमरा ऑन होता है, उसमें गैलरी से जो है कि फ़ोटो अपलोड होती नहीं है। आप हमारे जीपीएस पर गैलरी से फ़ोटो अपलोड कर पाएंगे, उसका भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग प्रूफ मैं इधर बगल में शो कर दे रहा हूँ। और जो है कि <coughs> दूसरा जो है कि दनादन <coughs> अच्छे ऑर्डर गिरेंगे, उसकी पूरी गारंटी है। गारंटी क्यों? क्योंकि हम <coughs> हमारे जो है कि कस्टमर जो है वो यूज कर रहे हैं, उनका फीडबैक आ रहा है, इसलिए हम बता रहे हैं। आप चाहो तो एक दिन का सबसे पहले डेमो ले सकते हो, डेमो यूज करो, आपको लगता है चीज़ अच्छी है तो मेंबरशिप आप जो है कि ले सकते हैं हमें। और व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉलिंग नंबर अस्सी इक्यासी छब्बीस जीरो चार सौ पैंतीस। अब आगे आप वीडियो देखिए, मेरी बात सुनिए दोस्त। होता क्या है कि आपको जो है कि कुछ इस तरीके का ऑर्डर रिसीव हो जाता है। बगल में मैं, आप जैसे फील्ड पर जा करके जोन पर काम कर रहे हो, ठीक है। अब नॉर्मल जो है कि ऑर्डर आपको आते होंगे, आप कंप्लीट करते हैं, आपको पैसा भी मिलता है, कोई भी रॉन्ग एक्शन नहीं लगता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, आप आराम से काम करते हो। लेकिन कभी-कभी एक छोटी सी गलती की वजह से आपको इस तरीके का ऑर्डर रिसीव हो जाता है। नॉर्मल ही रहेगा, जैसे नॉर्मल ऑर्डर आपको रिसीव होते हैं उसी तरीके से आएगा। बगल में देखो, अब आपको इस स्क्रीनशॉट को देखने से लग रहा होगा कि भाई इस ऑर्डर में क्या ही प्रॉब्लम है, कुछ नहीं है, नॉर्मल ऑर्डर है, एक्सेप्ट करो, जा करके डिलीवर करो, पैसा मिलेगा। लेकिन दोस्त आपको नहीं मालूम है इसमें प्रॉब्लम है और ये जेन्युइन ऑर्डर ही गिरा है, ठीक है, जेन्युइन ही आईडी पर ऑर्डर गिरा है। <clears throat> लेकिन इस आईडी में क्या प्रॉब्लम है, इस ऑर्डर में क्या प्रॉब्लम है, मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए दोस्त, swiggy कंपनी में कोई सा भी ऑर्डर आता है उसके दो स्टेप होते हैं। सबसे पहला फर्स्ट माइल होता है, दूसरा सेकंड माइल होता है। फर्स्ट माइल का मतलब ये होता है कि जैसे आप कहीं पर भी लोकेशन पर खड़े हो, अब आपको ऑर्डर रिसीव हो गया, अब आपने ऑर्डर को एक्सेप्ट कर लिया, आप ऑर्डर को कस्टमर तक, सॉरी ऑर्डर को उठाने के लिए रेस्टोरेंट तक जाओगे, वो फर्स्ट माइल हो गया। रेस्टोरेंट से ऑर्डर को उठा करके आप कस्टमर तक डिलीवर करने के लिए जाओगे, वो सेकेंड माइल हो गया, ठीक है। माइल से मेरा मतलब है कि जैसे फर्स्ट माइल हो गया तो कितने किलोमीटर का है, तो उस हिसाब से आपको पैसा मिलेगा। जैसे आप यहाँ से रेस्टोरेंट तक जाओगे तो वो जितना किलोमीटर है उस हिसाब से आपको पैसा मिलेगा। रेस्टोरेंट से ऑर्डर उठा करके आप कस्टमर तक जाओगे, वो जितना किलोमीटर है उस हिसाब से आपको पैसा मिलेगा। नॉर्मल सी बात है, ऐसा ही पैसा मिलता है। दोस्त आप बोलोगे कि भाई इसमें क्या प्रॉब्लम है। अब दोस्त आप अगर इस स्क्रीनशॉट को थोड़ा सा ध्यान से देखो तो इसमें सेकेंड माइल तो चलो ठीक है कम है, वो छः सात किलोमीटर ही है, लेकिन फर्स्ट माइल जो है गाइज वो बाईस किलोमीटर से भी ज़्यादा है। कहने का मतलब बाईस किलोमीटर से भी ज़्यादा है, मतलब आप जो है कि रेस्टोरेंट ऑर्डर लेने के लिए बाईस किलोमीटर जाओगे, इस ऑर्डर के हिसाब से ऐसा लग रहा है। तो अब यहाँ पर राइडर के मन में थोड़ा सा लालच आ जाता है कि यार यहाँ पर फर्स्ट माइल तो बाईस किलोमीटर है, इसका मतलब हमको बाईस किलोमीटर का पैसा मिलेगा, मतलब डेढ़ दो सौ या फिर ढाई सौ रुपये एक ऑर्डर का हमको मिल जाएगा। अब राइडर क्या करता है कि खुश होकर के इस ऑर्डर को उठा लेगा, एक्सेप्ट कर लेगा और रेस्टोरेंट पर चला जाएगा। बाईस किलोमीटर रेस्टोरेंट है नहीं, खाली शो कर रहा है, वहाँ जाएगा, ऑर्डर को कंप्लीट करेगा, ऑर्डर कंप्लीट करने के बाद में जाएगा और ऑर्डर मतलब डिलीवर भी कर देगा। उसके बाद उसकी आईडी पर दिखा भी देगा कि तुमको दो ढाई सौ रुपये मिल भी गया है। राइडर खुशी के मारे फूले नहीं समाता है। अब बाद में गाइस एक से दो दिन के अंदर होगा क्या कि आपको एक रॉन्ग एक्शन का नोटिस आ जाएगा, उसका भी स्क्रीनशॉट इधर बगल में शो कर देता हूँ। रॉन्ग एक्शन <coughs> जो है कि इस तरीके से आपको नोटिस आ जाएगा और जो भी आपको उस ऑर्डर का पैसा मिला हुआ है, दो ढाई सौ रुपये जो भी आपने कमाया है, वो पैसा तो कटेगा, वो अलग, ठीक है, उसकी पेनल्टी जो लगेगी वो तो अलग। लेकिन अगर एक दो बार ये चीज़ें रिपीट हो गई तो फिर आपकी आईडी डीएक्टिवेट हो जाएगी और परमानेंटली डीएक्टिवेट हो जाएगी, कोई टेम्परेली नहीं होगी, परमानेंटली हो जाएगी। अब दोस्त आप बोलोगे, अब मैं आपको दो चीज़ें बताता हूँ, अगर आपको इस तरीके का ऑर्डर आए तो आपको करना क्या है और इस तरीके का ऑर्डर आता क्यों है और कैसे है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब दोस्त अगर आपको इस तरीके का ऑर्डर आता है, कहने का मेरा मतलब है कि आप भली भांति जान रहे हो कि जहाँ पर मैं खड़ा हूँ वहाँ से ये जिस रेस्टोरेंट का ऑर्डर लगा है वो मेरे यहाँ से दो चार किलोमीटर के रेंज में ही है, इससे ज़्यादा है नहीं। और अगर आपको रख-, लगता है कि भाई दो चार किलोमीटर के रेंज में है और ये जो है कि मेरा ऑर्डर बाईस किलोमीटर दिखा रहा है, मेरे बात को समझो, आपको लगता है कि मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, अब यहाँ से जिस रेस्टोरेंट का मुझे ऑर्डर रिसीव हुआ वो दो से चार किलोमीटर के रेंज में, इससे आगे है नहीं, और ऑर्डर पर सेम रेस्टोरेंट बाईस किलोमीटर दिखा रहा है, तो अगर आपको लगे तो फिर आप समझ जाना कि ये घपला है, और फिर आपको सीधा सीधा उस ऑर्डर को रिजेक्ट कर देना है। रिजेक्ट कर दो, उस ऑर्डर को एक्सेप्ट ही मत करो, बिल्कुल एक्सेप्ट मत करो। रिजेक्ट करने में ही आपकी भलाई है। अगर एक्सेप्ट करोगे तो फिर आपको उसको डिलीवर करना पड़ेगा, और डिलीवर करना पड़ेगा मतलब डेढ़ डेढ़ दो सौ ढाई सौ रुपये आपको मिलेगा, और मिलेगा मतलब रॉन्ग एक्शन आएगा, आएगा मतलब पैसा कटेगा, मतलब आईडी बंद होनी कंफर्म है, हुई है, हो रही है कई लोगों की। अभी ये नया लोचा चल रहा है, ठीक है, पता नहीं क्या ही बग है जो है कि इस तरीके के ऑर्डर गिर जा रहे हैं। अब मैंने आपको बता दिया कि इस तरीके के ऑर्डर आए तो आपको करना क्या है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस तरीके के ऑर्डर आते क्यों हैं। देखो दो चीज़ें हैं, एक तो नॉर्मली गिर जाएगा, भाई बग चल रहा है, इशू चल रहा है थोड़ा सा, तो ये गिरता क्यों है। और एक जो है कि कुछ लोचा करने के बाद में लोग गिराने की कोशिश भी करते हैं इस तरीके के ऑर्डर को, लोगों को लगता है भैया पैसा थोड़ा ज़्यादा मिल जाएगा। अच्छा नॉर्मली कैसे गिरेगा दोस्त, मान लेते हैं कि आपका रेस्टोरेंट कोई ओवरब्रिज है या फिर कोई हाईवे है, उसके उस पार आपका रेस्टोरेंट है जहाँ से ऑर्डर गिरना है, और आप जो है कि हाईवे या फिर ओवरब्रिज के इधर खड़े हो, तो ऑर्डर जब उस रेस्टोरेंट का गिरेगा तो वो पूरा जो है कि हाईवे जो है कि गोल गोल घूम करके पूरा टर्निंग लेकर के जाएगा उस रेस्टोरेंट पर, तो वो पूरा किलोमीटर काउंट हो जाता है। और ओवरब्रिज है तो आप अगर ओवरब्रिज के उस पार खड़े हो, रेस्टोरेंट ओवरब्रिज के इस पार है, तो फिर वो जो है कि गोल गोल पूरा घूम करके जाएगा, पूरा टर्निंग पॉइंट जो है कि अपना वो कवर करेगा। तो उस कंडीशन में मेरी बात को समझो, आप शायद समझ नहीं पाए होंगे। बीच में हाईवे है, आप हाईवे के इस पार खड़े हो, रेस्टोरेंट हाईवे के उस पार है, या फिर बीच में ओवरब्रिज है, आप ओवरब्रिज के इस पार खड़े हो और ओवरब्रिज के उस पार रेस्टोरेंट, तो वो पूरा हाईवे या फिर ओवरब्रिज कवर करेगा, तो वही दो चार दस बीस किलोमीटर बढ़ जाता है। तो <coughs> ये तो नॉर्मली हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से जो है कि आपका फर्स्ट माइल बढ़ जाता है। मेरी बात को समझो, कभी भी ऑर्डर का swiggy कंपनी में ऑर्डर का फर्स्ट माइल नहीं बढ़ना चाहिए। सेकेंड माइल चाहे जितना बढ़ जाए कोई इशू नहीं है, फर्स्ट माइल बिल्कुल भी नहीं बढ़ना चाहिए। तो ये तो नॉर्मली हो गया। अच्छा, दूसरा लोग क्या करते हैं कि जीपीएस यूज करते हैं। मेरी बात सुनो, दूसरा लोग जो है कि इस तरीके का ऑर्डर को करवाने की कोशिश करेंगे, वो यूज करते हैं जीपीएस, ठीक है। अब वो जीपीएस के जरिए मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ आपको वही चीज़ समझना। वो क्या करेंगे, ओवरब्रिज या फिर हाईवे के इस पार खड़े रहेंगे और अपनी लोकेशन को ओवरब्रिज या फिर हाईवे के उस पार उठा करके रखेंगे जीपीएस के जरिए। तो उस कंडीशन में होगा क्या कि उसमें भी वो सेम चीज़ होनी है, भाई वो तो पुल या फिर हाईवे घूम करके ही आएगा। अब एक तो आप नॉर्मली खड़े हो, एक आप जीपीएस के जरिए खड़े हो, तो लोग क्या करते हैं कि जीपीएस के जरिए जो है कि उस पार खड़े हो जाएंगे और अपना लोकेशन इस तरीके से रख करके और जो है कि इस तरीके का ऑर्डर जो है कि बढ़ाने की कोशिश करेंगे। अब उनको लगता है कि ठीक है हमारा फर्स्ट माइल बढ़ गया, अब हमको पैसा जो है दो ढाई सौ रुपये आराम से एक ऑर्डर का मिल जाएगा और दिन भर में आठ दस ऑर्डर इस तरीके के कंप्लीट करेंगे, दो चार हज़ार रुपये कमा करके घर चले जाएंगे। भैया ऐसा नहीं होगा, अगले दिन आपको रॉन्ग एक्शन आएगा, जो पैसा कमाया वो तो कटेगा अलग और ऊपर से आपकी आईडी बंद हो जाएगी। ज़्यादा इस तरीके से करोगे तो भैया आईडी ही बंद हो गई तो फिर क्या ही मतलब है काम करने का कंपनी में। मेरी बात को समझो। तो दोस्त आपको इस तरीके की गलती नहीं करनी सबसे पहली बात। दोस्त अगर इस तरीके का ऑर्डर आता है तो भैया उसको सीधे सीधे रिजेक्ट कर दो, आईडी पर अपने रिस्क मत लो। एक बार आईडी बंद हो गई तो फिर काम खराब हो जाएगा दोस्त। ठीक है, फिर हम अगले किसी वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।